हेलो नमश्कार जी मैं रवी अहुजा मत्रा का निवासी हों मत्रा में रहता हूं यह मेरे पिता जी श्रीबाल क्रिशन अहुजा जी यह भी मत्रा में रहते हैं मेरे साथी यह पिछले एक एक साल से कॉनकी समस्या से पीडित थे और इनको कान मे इंफैक्शन हो गया था लेफ्ट इट fulfियर में इंफैक्शन हो गया मैं इनको यहां पर दिल्ली के और और गुड़गाँ में कई हस्वतालों में ले गया जहां पर وہ सिर्फ दवाइयां लिखे दे दे थे और उससे प्राब्लम का हल नहीं निकल रहा था उसके बाद फिर फृरीदाबाद भी ले गया मेट्रों में ले गया वहाँपर हार्ट का भी में भी इंफेक्शन आ गया था वो फिर किया लेकिन कान की जो प्राब्लम है वो जसकीतस बनी रही वह सिर्फ गो यहां पर नोईडा में पढ़ता है बैनर्ट युनिवस्टी में उसके एक फ्रेंड यहां का गुड़गाओं का निवासी है उसने हमें बताया कि आप इस पर आस्पिताल में जाएं उसकी मदर का भी इदर इलाज हुआ था और अभी चल भी रहा थोड़ा था तो वहां पर ड मैंने यहां पर डॉक्टर सब मिला और उनको अक्षो में पिदा जी बारे में बताया थो उनने खा उनको लेके आई यह और मैं यह precious गरूंगा और ऑफरोपे यहां अग्ले दिन को यहां तो फिर उनका जो उपरेशन है वो उल्टे गान का सक्सेस्फुल हुआ फिर उसके बाद हमारे को रिलीज किया गया फिर पंदरा दिन बाद इनकी फिर दुबारा से सीटी स्कैन हुआ तो यह पता चला कि साइनस में भी इंफेक्शन है तो आज कल हमारा कल यानि की आठ अगस दो हजार बाइस को साइनस का भी ऑपरेशन उन्होंने सक्सेस्फुली किया बलप्रीज जी भी साथ में थे बलप्रीज जी ने भी किया और शिरी मनीश प्रकाश जी ने भी किया डॉक्टर साब ने तो अब यह बैटर फील कर रहे हैं थोड़ा सुनने में इनको दिक्कत है क्योंकि इनकी एज 80 प्लस हो चुकी है उसके लिए भी डॉक्टर साब ने बोला कि मैं करूंगा थोड़ा रिकवरी हो जाए उसके बाद इनको जो भी हेरिंग एड्स वेड़ा जो भी प्रोवाइड कराएंगे वो बताएंगे जैसे है तो ओवरल जो हमारा एक्स्पीरेंस होस्पिटल के लिए बहुत अच्छा रहा और हम लोग यहां पर आके एक तरह से इनको अपनी दुख से पूरी मुक्ति मिली और मैं मत्रा निवासी लोगों से भी कहाऊंगा कि वो भी यहां पर एक बार आएं अपना यहां पर सिर्फ हार्ट का यह लोग में डील नहीं करत हुआ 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 है